भारतीय रेल जिसे लेकर महज एक दशक पहले तक एक आम धारणा थी कि इसमें बदलाव और सुधार नहीं हो सकता पर नामुमकिन को भी मुमकिन बनाने वाले देश के तूर दर्शी प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी के निरनायक नेत्रत्व में रेलवे में बदलाव के लिए हुए अथक और समग्र प्रयास नए भारत की रेल को आधुनिक कलिवर देने के लिए पिछले तस सालों में रिकॉर्ड बारा लाग करोड रुपे का किया गया दिवेश और बदल गई रेलवे की तस्विए भारतिय रेलवे आज एक बहुत बड़े ट्रांस्फोर्मेशन के दोर से गुजर रही है इस दसक के अन्त तक भारतिय रेलवे का पूरी तरह काया कल्प होने जा रहा है पिछला दसक प्रधान मंत्री जी के दृड संग कल्प और स्पष्ट नीती को दर्शा रहा है तभी तो मात्रित दस वर्ष वे 30,000 किलोमीटर से अधिक रेल लाइन का निर्मान और दोहरी करण हुआ 40,000 किलोमीटर से अधिक रेल लाइन का विद्यूती करण भी हुआ 6000 से अधिक स्टेशनों पर हाइ स्पीड वाय वाइफाई की सुविधाertas डिजिटल इन्डिया की तहचान बन रही है Dedicated Freight Corridor से मार धुलाई में तेजी आई है तो वहीं अत्याधुनिक सुविधाओं से योग स्वदेशी बंदे भारत और अमरिद भारत ट्रेनिंग आत्म निर्भर भारत के सपने को साकार कर रही है देश भर में स्टेशनों के सौंदर्य करण एवं आधुने की करण का काम बड़े स्तर पर एक अभूत पूर्वक गती से हो रहा है यात्री सुविधाओं को बढ़ाने और रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को विश्व स्तरिय करने के लिए तेरा सौ से अधिक रेलवे स्टेशनों को अमरित स्टेशनों के रूप में पुनर विकसित किया जा रहा है अमरित भारत स्टेशन योजना के अंतरगर भोपाल का रानी कमलापती स्टेशन हो गुजरात का गांधी नगर क्यापिटल स्टेशन हो बेंगलूरू का सर एम विश्वेश्वराय या टर्मिनस हो या श्रीराम जन्म भूमी स्थित अयोध्या धाम स्टेशन आज बदलते भारत की तस्वीर पेश कर रहे हैं ऐसे शांदार स्टेशन पहले लोग विदेशों में ही देखते थे अब भारत में भी ऐसे स्टेशन बन रहे हैं इसी दिशा में आज एक स्वर्णिम अध्याय जोड रहा है 41,000 करोण रुपए की 2000 से अधिक रेल पर योजनाओं की देश वाजियों को दी जा रही है सौकार्ट जिसमें शामिल है 554 स्टेशनों का काया कर्ब और 1500 से अधिक रोड ओवर ब्रिज और अंडर पास का निर्मार्ट आज प्रधानमंत्री नरेंद बोधीची लोकारपित कर रहे है अत्या धुनिक सुविधाउं से युक्त बुनर विक्सित गोंती नगर रेलवे स्टेशन और कर रहे है वर्जुल शिला न्यास देश भर में 500 तिरपन रेलवे स्टेशनों के बुनर विकास कर रहे है ये अम परियात पार्किंग की सुविधा, मल्टी मोडल कनेक्टिविटी और अवागमन के लिए अलग-अलग प्रवेश द्वार जैसी सुविधाएं साथ ही ये स्टेशन होंगे परियावरण अनुकूल और दिव्यां फ्रेंडली भी पिछले एक दशक में भार्तिय रेलवे नागरिकों की सुरक्षा के प्रती बहुत ही गंभीरता से काम कर रही है सुगम, रेल और सडक यातायात तथा रेलवे क्रोसिंग पर सुरक्षा सुनिश्चित करने एवं यात्रा में समय की बचत के लिए देश भर में ओवर ब्रिज और अंडर पास का लगातार हो रहा है निर्माण 2014 से 2023 के दौरान 10,000 से अधिक रेल लाइन के ओवर ब्रिज और अंडर ब्रिज का काम पूरा हुआ है इसी कड़ी में आज प्रधान मंत्री जी कर रहे है शिला म्यास और लोकारपण देश भर में 1500 रोड ओवर ब्रिज और अंडर पास का भारत कैसे बदल रहा है सपने कैसे सच हो सकते है ये देखना हो तो आज इसका एक उत्तम उधारान भारतिय रेलवे भी बन रहा है देरबाण की अभूतपूर्व रफ्तार की बोधी सरकार की कैरेंटी से सुनिश्चित होगा विक्सित भारत का संकर जय हिंद